हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नए वीडियो में, जिसके माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं कि MicroATM application के एक नए अपडेट के बारे में, जो कि इस प्रकार है Biometric Authentication. देखिए, जितने भी gds या पोस्टमैन कर्मचारी हैं जो MicroATM application का प्रयोग करते हैं, उन्हें प्रतिदिन Biometric Authentication के माध्यम से अपने एजेंट का डिटेल्स को फिंगरप्रिंट से ऑथेंटिकेट करना बहुत ही ज़रूरी है। नेक्स्ट हम जानेंगे कि कैसे Biometric Authentication काम करता है आपके MicroATM application में। इसके लिए सबसे पहले हम अपना MicroATM application ओपन करेंगे, जिसके लिए आपको इस एप्लीकेशन का यूजर आईडी और पासवर्ड फिल करना होगा। नेक्स्ट हम यह दोनों डाटा फिल कर लेंगे और डाउन साइड दिया हुआ है लॉगिन। अब हम लॉगिन को सेलेक्ट करेंगे। अब आप यहाँ पर जो टर्म्स एंड कंडीशन दिए हुए हैं उसे आप एग्री कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं कि आपके MicroATM application का होम स्क्रीन ओपन हो गया। नेक्स्ट हम डाउन साइड स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक ऑप्शन अवेलेबल है जो कि इस प्रकार है Biometric Authentication. नेक्स्ट हम इसे सेलेक्ट करेंगे। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दिया हुआ है एजेंट डिटेल्स, जिसमें जो भी एजेंट है उनका एजेंट आईडी दिया हुआ है और एजेंट अकाउंट नंबर दिया हुआ है। और नेक्स्ट डाउन साइड एक नोट करके लिखा है कि UIDAI के निर्देशानुसार जो भी एजेंट होंगे उन्हें प्रतिदिन Biometric Authentication करना बहुत ही आवश्यक है। उसके बाद ही वह कोई भी कार्य कर सकते हैं MicroATM application से। नेक्स्ट हम डाउन साइड कंटिन्यू को सेलेक्ट करेंगे। अब आप यहाँ पर फिंगरप्रिंट को सेलेक्ट करके ईजिली अपना फिंगरप्रिंट ऑथेंटिकेट कर लेंगे। नेक्स्ट जब आप ऑथेंटिकेट कर लेंगे उसके बाद ही कोई भी कार्य करें, जैसे कि किसी का खाता खोलना हो या फिर किसी के अकाउंट में cash transaction करना हो, कोई भी कार्य जो MicroATM application के माध्यम से आपको करना हो तो पहले आपको प्रतिदिन Biometric Authentication के माध्यम से अपना फिंगरप्रिंट को ऑथेंटिकेट कर लेंगे, उसके बाद ही ये सारे कार्य करेंगे। एट लास्ट अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। So thanks for watching this video.